नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Sunrise IT education में स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे किस प्रकार webappscript की हेल्प से एक मल्टी स्टेप रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे बनाया जाता है और इस फॉर्म का डाटा कैसे googlesheet में सेव किया जाता है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, स्किप ना करें। जैसे कोई एप्लीकेंट यहाँ से डाटा फिल करेगा, जैसे यहाँ पे जैसे नेक्स्ट पे किया तो नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पर। देन नेक्स्ट पेज किया, वो यहाँ पे डाटा फिल किया। जैसे वो स्टूडेंट यहाँ पर क्लिक करेगा, अब जैसे आप देख पा रहे हैं इसमें दो डाटा प्रेजेंट में अवेलेबल है। जिसे आप सबमिट करेगा एक्सेप्ट, तो यहाँ पे डाटा सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है और ये हमारे googlesheet में यहाँ पर आ चुका है। तो इस प्रकार एक मल्टी स्टेप फॉर्म किस प्रकार बनाया जाता है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो बताएंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये वेबसाइट का जो यूआरएल वीडियो को डिस्क्रिप्शन दे रखा है, वहाँ से आप इसे ओपन कर सकते हैं। इसको ओपन करने के बाद इसको केयरफुली रीड कर लें। देन यहाँ पर आप क्लिक करें। इसके बाद एक नया पेज ओपन होगा। इस पेज को आपको केयरफुली रीड करना है। देन यहाँ रजिस्ट्रेशन फॉर्म को आपको केयरफुली फिल करना है और यहाँ पर जो आपको सर्विस सेलेक्ट करनी है 146 नंबर की सर्विस सेलेक्ट करनी है। देन सबमिट पर आपको क्लिक करना है। जिससे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर आईडी और पासवर्ड सेंड किए जाएंगे। वो आईडी और पासवर्ड आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। जो भी सर्विस आपकी आईडी पर मैप होगी वो यहाँ पर आपके इनबॉक्स में शो हो जाएगी। यहाँ पर ये आप जो आईडी आपके मैप है वो सर्विस यहाँ पर शो हो जाएगी। इसके बाद मेक ए कॉपी पे क्लिक करें, जिससे कि जो googlesheet और इसका जो Source Code है वो आपके ड्राइव में सेव हो जाएगा।
इसके बाद यहाँ एक्सटेंशन पर आपको क्लिक करना है, देन ऐप स्क्रिप्ट पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको यूआरएल, ये, ये वाला यूआरएल जो है, ये googlesheet का जो आईडी है उसको आपको रिप्लेस करनी है। तो आपको सबसे पहले यहाँ से इस आईडी को कॉपी करना है। इसके बाद सेव पे क्लिक कर दें। अब हमें अपने जो Source Code है उसकी सेटिंग सेटअप करना है, तो सेटअप के लिए डिप्लॉय पे क्लिक करना है, देन न्यू डिप्लॉयमेंट पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको एनीवन सेलेक्ट करना है, देन डिप्लॉय पे क्लिक करें, देन ऑथराइज एक्सेस पे क्लिक करें और यहाँ पर आपकी जो मेल आईडी उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। देन एडवांस पे आपको क्लिक करना है, देन यहाँ go to multi step form पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ टर्म कंडीशन आएगी, उस पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है। ये आपका Source Code की जो सेटअप है वो आपका कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर एक यूआरएल भी अपडेटिंग प्रिपेयर होने वाला है। जैसे ये यूआरएल बन चुका है और ये आपकी एक एप्लीकेशन का सेटअप पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब जैसे मैं इस डेटा को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, प्रेजेंट में डिलीट कर दिया। अब प्रेजेंट में इसमें कोई डेटा नहीं है। अब जैसे कोई एप्लीकेंट यहाँ से डाटा एंटर करता है, जैसे मैं यहाँ पर प्रेजेंट में डमी डाटा एंटर करता हूँ, जैसे मैं आप क्लिक करूँगा एक्सेप्ट रजिस्ट्रेशन पर, तो ये डाटा ऑटोमेटिकली यहाँ पर हमारे googlesheet में सेव हो चुका है। अब आप चाहते हैं कि मान लो मुझे जो मेरा जो फॉर्म है उसमें रिमार्क का एक कॉलम और होना चाहिए। मान लो इसके अंदर आपके कम पड़ रहा है, जैसे मान लो या, या रिमार्क का एक कॉलम और चाहिए, तो इसके लिए आप डेट से पहले एक रिमार्क का कॉलम इंसर्ट करना है। इसके बाद हमें अपना जो स्क्रिप्ट है वो ओपन करनी है और हमें यहाँ पर इसको हमें कॉपी करना है लास्ट वाले को और यहाँ पर पेस्ट कर देना है और यहाँ पर ट्वेंटी की जगह ट्वेंटी वन टाइप करना है। इसके बाद सेव पर क्लिक करना है। इसके बाद हमारी जो इंडेक्स वाली फाइल है इसको हमें ओपन करनी है। इंडेक्स में जो लास्ट लास्ट में जैसे बीस है नंबर की, अब हमें यहाँ पर रिमार्क वाला भी चाहिए हमें, तो अब हमें यहाँ पर इसको यहाँ से इसको कॉपी किया, और यहाँ पर मैं इसके नीचे डिवाइस से यहाँ पर यहाँ तक हमने कॉपी किया इसको और यहाँ पर इसको पेस्ट कर दिया और यहाँ पर ट्वेंटी जगह ट्वेंटी वन टाइप कर दिया। और यहाँ पर जैसे मुझे रिमार्क का लेबल चाहिए तो यहाँ पर रिमार्क रिमार्क टाइप करना है। इसके बाद में जेएस वाली फाइल ओपन करनी है और यहाँ पर इसके नीचे जो वन सेवेंटी वन की रो है इसको हमें यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी वन और यहाँ पर ट्वेंटी वन। इसके बाद जैसे मैं इसको डिप्लॉय पे क्लिक किया, अभी टेस्ट डिप्लॉयमेंट पे मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ। जैसे मैं यहाँ पर डाटा एंटर करता हूँ तो आप देखेंगे रिमार्क का एक ऑप्शन भी आ चुका है यहाँ पर। रिमार्क में जैसे ओके, देन सबमिट पर क्लिक किया, जैसे रिमार्क आ चुका है, देन एक्सेप्ट किया तो ये डेटा इसमें आ चुका है रिमार्क का। अब आप चाहते हैं जैसे रिमार्क का जो कॉलम है वो हमा-, हमारे को लाइन के नीचे चाहिए, जैसे जिससे हमारे को रिमार्क वाला जो कॉलम है आप चाहते हैं रिमार्क का कॉलम हमारे इस, इसके नीचे आए, तो इसके लिए हमें स्क्रिप्ट ओपन करनी पड़ेगी। और मैं जो ये वाला जो है इसको मैं कॉपी करना है यहाँ से और इसको यहाँ पर पेस्ट करना है और इसके बाद इसको मैं यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया, अब इसमें फॉर्म में मैंने डाटा फिल किया, डमी डाटा, तो आप देखेंगे यहाँ रिमार्क का कॉलम नीचे आ चुका है। पहले यहाँ पे था, अब यहाँ पे आ चुका है। अब जैसे मैं डाटा सबमिट करूँगा तो ये डाटा सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और यहाँ पर googlesheet में आ चुका है। और आप चाहते हैं कि एक पेज और इंसर्ट करना है, जैसे प्रेजेंट में चार पेज, रजिस्ट्रेशन के चार पेज है, मुझे एक पेज और इंसर्ट करना है इसमें फाइव नंबर का। तो अब इसके लिए हमें सबसे पहले हमें स्क्रिप्ट ओपन करनी पड़ेगी। इसके बाद यहाँ पर इसको हमें कॉपी करना है रिमार्क नाम से हमें एक नया पेज क्रिएट करना है। जैसे प्रेजेंट में चार है तो अभी आप देखेंगे जिसमें मैंने रिफ्रेश किया तो आप देखेंगे पाँच नंबर का एक रिमार्क का ऑप्शन भी आ चुका है। जैसे हमने यहाँ पर अपडेट किया, यहाँ पर भी आ चुका है। अब हमें रिमार्क को पाँच नंबर पर चेंज करना है। तो इसके लिए हमें जैसे रिमार्क वाला ये है, तो अब हमें यहाँ से मेन जो मेन ये वाला है इसको हमें यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देना है और इसका टाइटल रखना है जैसे रिमार्क, रिमार्क्स रखना आपको, तो ये रख सकते हैं। अब इसके, अब हमें इसको नेक्स्ट पेज बनाना है तो इसके लिए हमें यहाँ पर बैक और नेक्स्ट पेज का एक कोड भी टाइप करना पड़ेगा। तो जैसे ये वाला यहाँ पर कोड है तो इसको हमने यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पर इसको पेस्ट कर दें और टू और थ्री की जगह में फोर टाइप करना है और यहाँ पर लास्ट में जो फोर है यहाँ पर मैं फाइव टाइप करना है। जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया, आप जैसे मैं डाटा इसमें डाटा एंटर करता हूँ, नेक्स्ट पेज पर क्लिक किया, नेक्स्ट पेज आ चुका है यहाँ पर और नेक्स्ट पेज में मैंने डाटा किया, ये नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है। देन यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक किया तो आप देखेंगे यहाँ पर रिमार्क यहाँ से ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पेज में शिफ्ट हो चुका है। देन नेक्स्ट पे क्लिक किया तो आप देखेंगे रिमार्क का यहाँ पर आ चुका है नेक्स्ट पेज पे। देन ओके, देन सबमिट पर क्लिक किया तो आप देखेंगे डाटा सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है और ये googlesheet में भी डाटा हमारा आ चुका है। तो इस प्रकार आप webappscript की हेल्प से एक मल्टी स्टेप रजिस्ट्रेशन फॉर्म बना सकते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, किसी प्रकार की समस्या तो कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे कि आपको इसी प्रकार के टेक्निकल वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद।